Welcome IBPS RRB office assistant 18 August का फर्स्ट स्लॉट का आया हुआ Memory Based DI set है। एक आसान DI set है, लेकिन हाई स्कोर करना है, कम समय में करना है। जो कैलकुलेशंस हैं उनमें एवरेज, परसेंटेज, इनका विशेष महत्व है। ज़्यादातर क्वेश्चन आप चाहें तो बिना पेन पेपर के कर सकते हैं, या स्लाइड 1 नंबर या 2 नंबर शायद लिखना पड़े। बहुत शानदार है, इसको आइए देखते हैं, आपको मजा आएगा। My dear students, मैं Amar Kumar Singh Amar sir Unacademy पर भी हूँ, जो एक फ्री लर्निंग ऐप है। मैंने यहाँ पर ढेरों लेसन्स और कोर्सेज बनाए हैं जो BANK, SSC और RAILWAY EXAMS के लिए बहुत ही लाभदायक हैं। इनका लाभ उठाने के लिए आप डाउनलोड करें अनअकैडमी लर्निंग ऐप। तो देखते हैं, marks obtained by 4 students in 4 different subjects. 4 different subjects हैं, English, Hindi, science and maths, और 4 डिफरेंट स्टूडेंट्स हैं, पॉल, आदित्य, नीरज एंड सैंडी। इन्होंने कितने कितने मार्क्स लाए हैं डिफरेंट सब्जेक्ट्स में, ये दिया हुआ है। फुल मार्क्स मेंशन नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि marks obtained by Sandy in English and maths together. नहीं भी लिख सकते हैं, English and maths together, Sandy English and maths together, यानी 120 is what percent of the marks scored by Aditya and Neeraj in English together. In English, Aditya and Neeraj 160, 120, 160 का 3/4 है, 75% आंसर। बोलिए करेंगे कि नहीं? बस ऐसे ही करेंगे। लेकिन हाँ, चलिए अगर लिखते हैं तो ऐसे लिखते हैं, बोलते हैं कि ये 60 plus 60 is how much percent? Aditya and Neeraj in English, English में आदित्य एंड नीरज, तो 75 प्लस 85, 5 इसे दीजिए। क्यों करें? ट्वाइस 60 क्यों न बोले, ट्वाइस 80 क्यों न बोले? क्या ये 3/4 नहीं है? क्या ये 75% नहीं है? C is the answer.
ठीक है, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिए, फिर सेकंड नंबर क्वेश्चन पढ़ता हूं। Find the ratio of total mark, ratio of total marks scored by all four students together in Hindi to total marks scored by all four students together in science. Hindi and science, Hindi and science, total marks, total marks, ratio. आप ऐसे ही बनाइए तो मैं बताता हूं। देखिए कैसे बनाएंगे। हिंदी एंड साइंस, मुझे दिखता है कि मैं 5 इसे दे दूं तो 60 हो जाए, 60 60 60 और 70 को भी 60 प्लस 10 बोल के 60 इंटू 4 240 प्लस 10 250 क्यों न कहूं। Science science science, what science? 5 इसे दूं तो 70 हो जाए, देखिए 70 हो जाए, 10 इसका इसे दूं तो 70 हो जाए, 70 70 70 और 70 प्लस 20, 70 इंटू 4 280 प्लस 20 300 क्यों न कहें, यानी कि 5:6 क्यों न कहें। A is the answer, A is the answer. मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। ग्रुपिंग करते हैं, ग्रुपिंग। क्या लिख के बताऊं? चलिए लिख के बताता हूं। कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो शुरू कर रहे होंगे न्यू और उनको शायद दिक्कत हो, तो मैं बताता हूं कि आखिर हुआ क्या। ठीक है, आखिर हुआ क्या, देखिए हुआ क्या। ये है हिंदी और ये है साइंस, ठीक। ये 60, 75, 55 और 60 ऐसा है ना। और साइंस वाला 80, 60, 95 और 65 ऐसा है ना। अगर हम इसे ऐसा लिखें कि ये तो 60 है ही, ये तो 60 है ही, 5 इसे दे दूं तो 60 है ही, और इसे 60 प्लस 10 क्यों न लिखूं, इसको 10 प्लस 250 क्यों न बोला जाए, यानी कि 250 क्यों न कहा जाए। बोलिए। वैसे ही इसको देखिए, इससे इसे दे दूं तो इसे 70 बोला जाए, 70 बोला जाए, 5 दे दूं तो 70 बोला जाए, और इसे 70 प्लस 20 क्यों न लिखूं, 20 प्लस 280 क्यों न लिखूं, 300 क्यों न लिखूं, 5:6, A is the answer.
मेरे ख्याल से सबों को समझ में आ गया होगा। बाकी जो इसके 3 क्वेश्चंस हैं, चलिए उस ओर चलते हैं। आइए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है third number, total marks obtained by Paul are how much more or less than total marks scored by Neeraj. Paul ने जो मार्क्स पाया और नीरज ने जो पाया उसमें कितने का डिफरेंस है? पॉल का पूरा सम कर ले, नीरज का पूरा सम कर ले, जितना हो। क्यों सम कर ले? 20 का लीड है, 5 तो कट गया, लेकिन फिर 15 का लीड है तो 5 इसे दे दिया, तो बाकी बचा 10, 10 और इधर 20, 30 का लीड है और 20 का लीड है, 50 का लीड है। आंसर कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब मैं बताता हूं कि क्या और कैसे, क्या और कैसे। दरअसल पॉल का यहां तक सवाल है और नीरज का यहां तक सवाल है। नीरज, पॉल देखिए 65, 60, 80 और 65 है, और नीरज का 85, 55, 95 और 85 है। हम लोग डिफरेंसेस ले लेते हैं ना, डिफरेंसेस ले लेते हैं ना, डिफरेंसेस ले लेते हैं ना। डिफरेंसेस यहां पर कितना ज्यादा है, +20, यहां पर -5, यहां पर +15 और यहां पर +20। इन दोनों का वैल्यू जहां तक लेंगे 10 ना होगा, और सम कर देंगे तो क्या ये 50 ना होगा, यानी कि डी is the answer. बोलिए ठीक है, सम करके डिफरेंस लेने का मतलब नहीं है। और इसके बाद आइए next fourth number, find the average of the marks scored by Aditya in English, Hindi and science together. Aditya का लेना है English, Hindi and science. 60, 60, 60, 15, 15, 30 को 10 ईच दिया, 70 आंसर। बोलिए करेंगे कि नहीं? आदित्य का 70 आंसर is answer. नहीं समझे? देखिए मतलब ऐसा है कि 75 है, 75 है और 60 है। मुझे दिखा 60 प्लस 15 के रूप में, 60 प्लस 15 के रूप में, 60 प्लस 0 माने कुछ नहीं। मुझे दिखा कि इसका तो 60 हुआ ही एवरेज और इस 30 को डिस्ट्रीब्यूट कर दें तो क्या 70 ना हो जाए? ये कहां से आया? 30 को डिस्ट्रीब्यूट कर दें तो ना हो जाए। ठीक है, और अब fifth number question, Fifth number question देखिए, if maximum marks for each subject are 100, okay, तो फिर परसेंटेज हो गया ना। Then find what percent of the total marks is obtained by Sandy. 5 उठाइए, 1.25 दे दीजिए, 61.25% is the answer. B is the answer. नहीं समझे? ये जो सैंडी है 60 है, आउट ऑफ 100 है, 60 है, 60 प्लस 5 क्यों न बोले? इसका एवरेज क्या 60 ना होगा और इसका एवरेज क्या 1.25 ना होगा, तो 61.25 ना होगा। 61.25 out of 100, B is the answer. ठीक है, मुझे उम्मीद है कि इस सेशन को भी आपने एंजॉय किया होगा। 2 डेज का एग्जाम हुआ है, आगे 2 डेज बाकी है। जिन स्टूडेंट्स का बाकी है उन्हें समझ में आ रहा होगा कि क्वेश्चंस किस तरह के आ रहे हैं। निश्चित तौर पर उन्हें आगे आने वाले एग्जाम में फायदा पहुंचेगा। All the best.